नमस्कार दोस्तों, आज की कहानी है वो पांच स्वप्न जो की माने गए हैं बेहत अशो मनुशी योँ ही स्वप्न नहीं देखता है, हर स्वप्न का एक मतलब होता है इन सपनों में कोई संदेश छपे होते हैं, ये संदेश पविश्य या बरतमान किसी भी समय से जुड़ा हो सकता है मानेता है कि सपनों का तालूक तीसरी दुनिया से होता है जो हमारे जीवन में घटने वाली घटनाओं के बारे में हमें पूर्व से ही आगा कर हमें उसके लिए तैयार हो जाने का संकेत देती है ऐसी इस्तिती में सपनों को नजरंदाज करना बिल्कुल भी समझदारी का कार्य नहीं का जा सकता है चुकि सपनों का अर्थ कुछ भी हो सकता है सपने शुब भी हो सकते हैं अशुब भी ऐसे में जातो को को सबसे ज़्यादा सापदान होने के जरूवत अशुब सपनों में होती है यही वज़े है कि आज हम आपको इस लेक से उन सपनों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनें देखना अशो माना गया है तो नमस्कार दोस्तों मैं भैबब शर्मा आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पुरान कोश में और उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आप अन्त तक जरूर देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहला सपना वो है सवपन में काला साप दिखना यदि किसी बीमार व्यक्ति को सवपन में काला साप दिखे तो इसे बहत अशुर माना जाता है इस सपने के मताबिक उस व्यक्ति को मृत्यू के जैसे कश्टों का सामना करना पड़ सकता है लेकिन यदि ये सपना कोई गर्वबती महिला को दिखाई देता है तो इसका अर्थ है कि उसे पुत्र की प्राप्ति हो सकती है सवस्थ पुरुस को सपने में काला साप देखने का अर्थ है कि उसकी योन इच्छा प्रवल हो चुकी है दूसरा सपना है सपने में पहार से गरना जोतिश शास्थ के अनुसार यदि कोई जातक पहार पर से गरने का सवपन देखता है तो इसका मतलब है कि उसके जीवन में राहुकेतू की दिसा प्रारम हो चुकी है वही ये सपना पद या सम्मान में कभी आने का सूचक भी माना जाता है साथ ही इस सपने का अर्थ यह भी है कि आपको भविश्य में किसी प्रकार का कोई नुकसान होने की आशंका है तीसरा सपना है उल्लू को सपने में देखना उल्लू को सपने में देखना बेहत अशुव माना गया है यह सपना इस बात का सूचक है कि निकट भविश्य में आप किसी रोक से ग्रसित होने वाले हैं या फिर आपको कोई सोग समाचार मिल सकता है उल्लू को सपना देखने वाले जातकों को 21 दिनों तक साबधान और सजक रहनी के सला दी जाती है चौता सपना है अतिती का आगमन सपन में यदि किसी अतिती का आगमन होता है तो यह एक बुरा सपन माना गया है यह सपना इस बात का सूचक है कि निकट भविश में अचानक ही आपको कोई विपत्ती घेर सकती है ऐसे में आपको सजक रहने की जरूत है और पाँचमा सपना है सिर मुणवाने का सवपन सिर मुडवाने का सौपन अलग-अलग परिस्तितियों में अलग-अलग अर्थ देता है यदि कोई महीला सौपन में सौयम को सिर मुडवाते हुए देखती है तो ये एक बुरा सौपन है इस सपने का अर्थ है कि जल्दी किसी प्रकार आर्थिक मुखसान उस महिला को होने वाला है वहीं यदि पुरुस ये सपना देखता है तो ये एक शुप सपनों माना जाता है इसका अर्थ है कि उस पुरुस को जल्दी किसी प्रकार का आर्थिक लाव हो सकता है तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये कहानी किरपेकर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद